Hello friends, welcome to my channel Ratan Baisa ki Rasoi. तो आज हम हमारी रसोई में बहुत ही अलग नए अंदाज में लहसुन की चटनी की Recipe लेके आए हैं, जो बहुत ही सिंपल है बनाना। तो वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबा के सब्सक्राइब करके बेल प्रेस ज़रूर कीजिए। तो हम यहाँ पे एक कप धनिया पत्ता ले लेंगे या फिर एक बंच के हिसाब से देखिए, एक बंच हम यहाँ पे पुदीना के पत्ते ले लेंगे, जिन्हें मैंने साफ धो के ले लिया है छन्नी में। ये है कच्ची लहसुन। तो इस लहसुन के ऊपर से हम ये कचरा निकाल के इसे काट लेंगे। कुछ हमने यहाँ पे खोपरा लिया है, चार से पाँच हरी मिर्चें ली हैं। तो इस लहसुन को जो है हम पहले धो के फिर इसे एकदम अच्छे से साफ़ करके इसे कट करके ले लेंगे। पुदीना के पत्तों को भी आप चाहें तो अच्छे से छोटे-छोटे बारीक काट सकते हैं। तो ये हमने लहसुन को जो है अच्छे से कचरा निकाल के काट के रेडी कर दिया है। यहाँ पे हम कुछ हरी मिर्ची का इस्तेमाल करेंगे और कुछ लाल मिर्च का। तो ये मैंने सारे पीस के इसका पेस्ट बना लिया, थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। अब हम लेंगे कढ़ाई और कढ़ाई के अंदर हम डालेंगे दो से तीन टेबलस्पून तेल। मैंने यहाँ पे सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है तो राई डाल देंगे। राई हमारी छटक रही है तो अब हम यहाँ पे जीरा डाल देंगे। आप चाहे तो सूखी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं साबुत। अब हम डाल देंगे एक चौथाई टीस्पून हींग। अब हमने जो पीस के इसका पेस्ट बना के रखा था उसे हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और पूरा पानी सोखने तक हम इसे गैस की फ्लेम को लो मीडियम रखते हुए इसे अच्छे से पका लेंगे। अगर आपको खोपरा नहीं पसंद है तो इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। तो इसे इस तरह से गैस की फ्लेम को लो रखते हुए हम इसे पका देंगे। अगर हाई फ्लेम में पकाएँगे तो इसके छींटे उछलते हैं। तो अब हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, लाल मिर्च। आप चाहे तो हरी मिर्ची की क्वांटिटी ज़्यादा रखें तो लाल मिर्च नहीं डालेंगे तो भी चलेगा। अब हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, हल्दी पाउडर। इन सारे मसालों को जो है हम अच्छे से मिक्स करके इसे अच्छे से पका लेंगे। तो ये देखिए, इसे मैंने तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे अच्छे से पका दिया है। तो आप देख पा रहे हैं हमारी हरे लहसुन की चटनी जो है झटपट बन के रेडी हो चुकी है। अब हम इसके अंदर आधा नींबू का रस डाल देंगे, जिससे इस चटनी का टेस्ट जो है दुगना हो जाएगा। तो अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ। तो ये हमारी हरे लहसुन की चटनी बन के जो है रेडी हो चुकी है। इसे एयरटाइट डब्बे में डाल के स्टोर कर सकते हैं।